मुख्यमंत्री उपेश बगेल ने सुमवार को भारत के आजादी की 75 वर्षगाट के पावन और गौरोशाली अउसर पर राजधानी रायपूर के पुलिस परेड मैदान में ध्वजारूहन करने के बाद प्रदेश वासियों को फतनता दिवस की बढ़ाई दी और शुबकाम मुख्यमंत्री ने इस उसर पर जनता के नाम अपने आजादी के संदेज में कहा कि आजादी की 75 वर्षगाट से फिर एक नया सफर शुरू होगा जो नियाय की हमारी विरासत के साथ आगे बढ़ेगा और गड़बो नमा चतित गड़ का लक्ष पुरा करेगा मुख्यमंत्री ने स्वतंता संग्राम सेनानियों और अमर शहिदों को नमन करते हुए कहा कि आजाद भारत के अमरित महोसों के मायने और मुल्लियों को समझने के लिए हमें दो शताब्दियों की गुलामी को याद करना होगा हमारे पूर्खों ने अपनी जान दाओं पर लगा कर फिरंगी सरकार के खिला बगावत का जंडा बुलन किया था उनका त्याग और बलिदान देश की भावी पीडियों का जीवन खुशाल बनाने के लिए था हमारा करतव है कि उनके सपनों को साकार करें और उनकी स्मृतियों को चरितार्थ बनायाए रहाए